Hello students of sixth standard, चलिए आज हिंदी की कविता दो बसंती हवा हम देखेंगे, जिसे केदारनाथ अग्रवाल इन्होंने लिखा है। इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि यदि आप इस चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो सके। चलिए हम यह कविता देखेंगे। इस कविता के कवि केदारनाथ अग्रवाल हैं। इनका जन्म 1 अप्रैल 1911 को और मृत्यु 22 जून 2000 में हुई। इनकी रचनाएँ हैं देश देश की कविताएँ, अपूर्वा, आँख का आईना, पंख और पतवार, पुष्पदीप आदि। इनका परिचय दिया है कि आप छायावादी युग के प्रगतिशील कवि माने जाते हैं। मतलब इन्होंने हमेशा अच्छी रचनाएँ दी हैं, जिससे कि यह एक प्रगतिशील कवि माने जाते हैं। प्रस्तुत कविता बसंती हवा में मस्ती भरे शब्दों द्वारा हवा की अटखेलियों का वर्णन किया है। अब बसंत ऋतु में जो चलने वाली हवा है वह कितनी अच्छी लगती है, तो उसके वर्णन को कवि ने एक सुंदर ढंग से यहाँ पर किया है। चलिए हम कविता देखेंगे। हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ, बड़ी बावली हूँ बड़ी मस्त मौला, नहीं कुछ फिक्र है बड़ी ही निडर हूँ, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ, मुसाफिर अजब हूँ, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ। वसंत ऋतु में चलने वाली जो हवा है उसे बसंती हवा कहा जाता है। तो यहाँ कवि ने उन उस समय चलने वाली जो हवा है उसका सुंदर रूप से वर्णन किया है। हवा हूँ हवा में मतलब हवा हमसे कह रही है, वास्तव में यह एक कल्पना है कि हवा हमें किस तरह से बता रही है कि मैं बसंत में चलने वाली हवा हूँ। सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ, मैं हवा तो हूँ लेकिन एक अनोखी तरह की हूँ। क्यों? क्योंकि मैं बड़ी बावली हूँ, बड़ी मस्त मौला। बावली हूँ मतलब बावलापन मतलब पागलपन, जहाँ हमें इच्छा हो वहाँ पर घूमना। इस तरह से यह हवा बोल रही है कि मैं बहुत बावली हूँ, बड़ी मस्त मौला। मस्त मौला मतलब आराम से जब भी मस्ती से और जहाँ भी जी चाहे वहाँ पर घूमने वाली। तो हवा कह रही है कि मैं बावली भी हूँ और मस्त मौला भी हूँ, मतलब जहाँ मेरा मन होता है मैं वहीं पर निकल पड़ती हूँ। नहीं कुछ फ़िक्र है, बड़ी ही निडर हूँ, मुझे किसी भी तरह की कोई फ़िक्र नहीं रहती है, ना ही चिंता है, और मैं बहुत ही निडर हूँ, मुझे किसी का डर भी नहीं है। जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ। हवा कह रही है, बसंती हवा हमें कह रही है कि मेरा मन जहाँ भी चाहता है वहाँ पर मैं घूम आती हूँ। मुसाफिर अजब हूँ, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ।
कवि कवि ने हवा की कल्पना को बहुत सुंदर तरीके से बताया है कि हवा कह रही है कि मैं इतनी निडर हूँ कि जहाँ भी चाहूँ वहाँ पर घूम आती हूँ और मैं मुसाफिर हूँ। क्योंकि सच बात है, हम जहाँ भी अनजानी जगह पर पहुँच जाते हैं तो हम क्या कहलाते हैं? मुसाफिर कहलाते हैं, क्योंकि वहाँ के लोग हमें नहीं जानते हैं। तो ऐसे समय में हम मुसाफिर कहलाते हैं। इसी तरह हवा कह रही है कि मेरा मन जहाँ होता है मैं वहाँ निकल पड़ती हूँ, इसलिए मैं एक मुसाफिर की तरह हूँ कि मुझे जहाँ जहाँ जगह मिलती है वहाँ मैं चली जाती हूँ, जहाँ इच्छा होती है वहाँ मैं चली जाती हूँ। चढ़ी पेड़ महुआ थपा थप मचाया। अब हवा कहाँ चढ़ गई है? महुए के पेड़ पर। महुआ जो है एक तरह का फल होता है, जंगली फल होता है जो जंगलों में पाया जाता है। और वहाँ ये इस हवा ने चढ़कर क्या किया? थपा थप मचाया, मतलब बहुत ज़ोर से हिलने डुलने, पेड़ों को भी हिलाने डुलाने लगी, जिससे कि आवाज़ होने लगी। गिरी धम्म से फिर चढ़ी आमों पर। अब जैसे ही उसने वहाँ पे थपा थप मचाया, वहाँ से कैसे गिरी? धम्म से। वास्तव में हवा गिरती है क्या? नहीं, लेकिन ये कल्पना है। कब कवि ने हवा की कल्पना को बताया है कि वह कैसे गिरी, धम से गिरी। और फिर कहाँ चढ़ गई? फिर से आम के ऊपर गिरकर फिर कहाँ चढ़ी वह? आम के ऊपर। उसे भी झकोरा, झकोरा मतलब हिलाया। आम के पेड़ को भी हवा ने बहुत ज़ोर ज़ोर से हिलाया। किया कान में को उतर कर भा उतर कर भागी मैं, और फिर ज़ोर से कान में को की आवाज़ करके वहाँ से वह भाग निकली। हरे खेत पहुँची, वहाँ गेहूँ में लहर खूब मारी। अब आम के पेड़ पर से उतरकर कहाँ पहुँची हवा? हवा पहुँची हरे हरे खेत में, जहाँ पर गेहूँ लहलहा रहे थे। इन गेहूँ के खेत में पहुंचकर उसने वहाँ पर बहुत ज़ोर ज़ोर से वहाँ मस्ती की, जिससे कि गेहूँ के फसल जो थी वह लहराने लगी। लहर खूब मारी मतलब गेहूँ की फसल लहलहाने लगी, लहराने लगी हवा की वजह से। हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ। हवा क्या रह कह रही है कि मैं हवा हूँ और मैं बसंत ऋतु में चलने वाली हवा हूँ। पहर दो पहर क्या अनेकों पहर तक, इसी में रही मैं खड़ी देख अलसी, लिए शीश कलसी मुझे खूब सूची, हिलाया झुलाया गिरी पर न कलसी। इसी हार कोपा हिलाई न सरसों झुलाई न सरसों, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ। देखिए वसंत ऋतु जब आती है ना तो बहुत सुंदर वातावरण हो जाता है। सरसों के जो खेत हैं, गेहूँ के जो खेत हैं, वह सुंदर लगने लगते हैं। सरसों में फूल आने लगते हैं, पीले पीले सरसों खेत में लहलहाने लगते हैं और उसी तरह गेहूँ के खेत भी बहुत सुंदर रहते हैं, लगते हैं। सभी और हरियाली छाई रहती है। ऐसे समय में इस ऋतु में जो हवा है उसे भी बहुत अच्छा लग रहा है और उसी का एक काल्पनिक जो चित्र है यहाँ पर हमें कवि ने प्रस्तुत करके बताया है। अब ये हवा क्या ने क्या किया, पहर दो पहर क्या अनेकों पहर तक, मतलब दिन में जो पहर होते हैं, सुबह का, दोपहर का, शाम का, तो हवा कह रही कि पहर दो पहर क्या, अनेकों पहर तक मतलब जब तक मेरा मन चाहा तब तक मैं इसी में रही। कहाँ पर रही वो? गेहूँ के खेत में। खड़ी देख अलसी लिए शीश कलसी। और हवा ने क्या देखा कि अलसी जो है वह भी खेत में लहलहा रही है। अलसी जो होती है पौधे का नाम है और जो अलसी है उसके बीज आते हैं जिसे भी, जिसे हम खाने में प्रयोग करते हैं, उसका तेल भी निकाला जाता है। अभी यहाँ पर देखिए, लिए शीश कलसी मुझे खूब सूची हिल, सूझी, हिलाया झुलाया गिरी पर न कलसी। अब देखिए, अलसी के खेत में उसने और क्या देखा कि आ, सिर पर कल, कलसी लिए, कलसी मतलब ये कलश लिए, ये पॉट लिए हुए जो स्त्रियाँ पानी भर रही थी, उन्हें भी हवा ने नहीं छोड़ा और बहुत ज़ोर ज़ोर से हाँ उन्हें भी हिलाया। उसे लगा कि जो ये कलसी है वह गिर जाएगी, लेकिन वह बिल्कुल गिरी नहीं। उसने उसे भी खूब हिलाया और झुलाया मतलब ज़ोर ज़ोर से हवा की लहर मारी। इसी हार को पा, और अब हवा जो थी हार मान गई और हिलाई न सरसों। अब उसने जो सरसों के पौधे थे उनको बिल्कुल भी नहीं हिलाया। झुलाई न सरसों, ना तो हिलाया ना ही झुलाया। हवा हूँ, हवा में बसंती हवा हूँ। तो हवा क्या कह रही है, मैंने जिसे चाहा उसे पूरी तरह से सताने की कोशिश की, क्योंकि मैं तो मस्त मौला मौला हूँ और मुझे तो मस्ती आई थी, इसलिए मैंने बहुत मस्ती की। लेकिन हार कहाँ मानी उसने? अलसी के खेत में, जहाँ पर उसने देखा कि सिर पर कलश लिए हुए बहुत जो स्त्रियाँ पानी भर रही है उन्हें भी ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगी, लेकिन वहाँ पर उनकी कलसी नहीं हिली। तो यह देखकर उसने फिर सरसों को भी नहीं हिलाया। तो ये एक बहुत सुंदर काल्पनिक कविता है बसंती हवा के बारे में। अभी यहाँ पर हम शब्द वाटिका देखेंगे। बावली मतलब सीधी सी अपनी धुन में, जहाँ हम बोलते हैं ना एकदम बावलेपन से, पागलपन से। पागलपन भी एक क्या होती है, एक तरह की धुन होती है जो बहुत सीधापन भी रहता है ना। मस्त मौला मतलब मनमौजी है। फिकर मतलब चिंता। महुआ एक प्रकार का वृक्ष है, मैंने आपको बताया इसके बारे में कि इसमें एक छोटे सा फल लगता है और वह उसे महुआ के नाम से जाना जाता है, जो जंगलों में उगता है। झकोरा मतलब झोंका। पहर मतलब प्रहर, दिन के जो प्रहर होते हैं। अलसी सरसों मतलब तिलहन के प्रकार। अलसी एक प्रकार का बीज होता है जिससे तेल निकाला जाता है। कलसी मतलब गगरी, कलश। यहाँ पर हमें एक प्रश्न दिया है, दिए गए शब्दों के लययुक्त शब्द लिखो, जिसे हम इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स कहते हैं। तो यहाँ पर हवा है, उसके जो राइमिंग वर्ड है, लययुक्त वर्ड है, वह रवा आएगा। बावली, सांवली, सरसों, बरसों, अलसी, कलसी, महुआ, गेहुआ। तो यह लययुक्त शब्द हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करो दिया है। तो पहला है, नहीं कुछ फिक्र है। फिर दूसरा है, गिरी धम्म से फिर चढ़ी आम ऊपर। तीसरा है, वहाँ गेहूँ में लहर खूब मारी। चौथा है, हिलाया झुलाया गिरी पर न कलसी। यहाँ पर हमें देखिए सदैव ध्यान में रखो क्या क्या दिया है हमें। प्लास्टिक, थर्माकोल आदि प्रदूषण बढ़ाने वाले घटकों का उपयोग हानिकारक है। तो हमें प्लास्टिक और थर्माकोल जो है उनका यूज़ नहीं करना चाहिए, उनका उपयोग नहीं करना चाहिए। यहाँ पर हमें दर्पण में देखकर पढ़ो, मतलब पहचानो हमें। इसे हम आईना रखकर अगर आप देखोगे ना तो अ से आहा और क से श्र तक के यह शब्द हैं, ठीक है। तो इसे आप पढ़ सकते हो। ये एक्टिविटी है एक आपकी। यहाँ पर कुछ प्रश्नोत्तर दिए हैं। देखिए बसंती हवा में पहला है, हवा कैसी है? उत्तर, हवा अनोखी और मस्त मौला है। दूसरा है, महुआ, महुए के पेड़ पर चढ़कर हवा ने क्या किया? उत्तर, महुए के पेड़ पर चढ़कर हवा ने उसके पत्तों को खूब हिलाया। तीसरा प्रश्न है, हवा खेत में कब तक रही? उत्तर, हवा खेत में अनेक प्रहर तक रही। पहर लिखिए या प्रहर लिखिए। चौथा है, अलसी के पौधों को हवा ने क्या किया? उत्तर, अलसी के पौधों को हवा ने जोर जोर से हिलाया। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर्स हैं जो मैंने कुछ कविता में से आपको करके दिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको नेक्स्ट लेसन्स मिलेंगे और उनके क्वेश्चन आंसर्स भी मिलेंगे। Thank you.